आजो को चर्चामा ज्ञान रसिद्ध इद्धुई बिच के फरक्ष भने विशय में चर्चा गर्चु। यो अध्यात्ममा इद्धुई सब्दमा फरक्ष यो धेरई फरक्ष यो फरक्ष यो फरक्ष नहीं सत्ते हो यो फरक्ष ला हमिजे जाने नाव भने मानिस। हराऊ नसक्ष चुक नसक्ष बिलाऊ नसक्ष वो अधुरो अपुरो रहन शक्ष अत्हा आज इस्तो महत्तो पूण यो चर्चा रहने छ ज्ञान रसिद्धी की हो। इसलाए और के ढंगले एक मुष्ट मां ब्यक्ष गरना सक्षू। फेरी तरा आजसम्मा एसेई मां उल्जान छ इन्हें सब्ध ने अपनाईयेको छ तो इन्हें सब्ध लाए लियेरा। आजसम्मा को मानिसले इस मां ठीजे जानियो। इसलाए नहीं आधार बनाऊदे ठीक ढंगले आमुने सामन्यमा लियाई देने छू। इद्धो ही ज्यान रसिद्धी लाए। शिद्धी भने को शरीर मंडल को आयाम बाटा हेरनु पर्च। शिद्धी भन्यवित्ति के बाहिर बाटा हेरनु पर्च। रयो शिद्धी तत्त सिद्धी सम्मप्पुक्दाश। इन्द्रिय लाए आपनो काबुमा राखनु इन्द्रिय लाए आफुरली थोरे भयपनी कंटूल गर्दै अभ्यास करनु दिखिल लियर। शरीर लाए छोर्दा सम्म तुद्ध्यान को अभ्यास मा शरीर छोर्दा सम्म। अनि मन द्रो बुद्धि बिचार इसलाई काबुमा इसलाई कंटूल मा अफनो बस मा अफनो इच्छाले। जसले चलाऊन सक्छा जो इसमा अभ्यस्त अब उसको बस माचा मन बुद्धि अब उसको विचार उसको इच्छाले चल्छा। जो इच्छा भंदा सोथा आफे आउने खाल को चार इसले उसले कंट्रोल गरना सक्छा। जो इच्छाले मंद्र बुद्धि को बस मा क्षाले काम गरना सक्छा। स्वई छाले इद्धुईलाई संचालन गर्न सक्छा। यो हद सम्म कोई स्थिती तत्तु सिद्धी कोई स्थिती हो। यो तत्तु सिद्धी हो। इसलाइट ठीक संग बुझा। बुद्धी रा मन्सम कावु माच उसको शरीर मंडल को इंड्रिये को सम्रजना। इंड्रिये मां जुन आवाज मां विचरण गर्न सक्ने। आखाले समग्रता समग्र रूप हेर न सक्ने। इवटामा नौल जिने सारा रूप मां वह न सक्ने। अनि कान मां। आवाज मां विचरण गर्न सक्ने। उसले कुने आवाज ले कुने बाहरी रूप ले आखार कान इंड्वी मां जु विचरण गर्न सक्ने। इस पाट मुप्त आणि हर इंड्वी है। उसले स्वात कुछ नोट गर्देन। आणि हर एक आणि काम इंड्वी है। कर्मेन दिया। इस सब उसको बसमा चा। उसको आउला चल चा भने बनी होसले चल चा। मानिस एती के बस खुटा को आउला एसो एसो गर्षा। हाथ को आउला एसो एसो गर्षा। उसको बसमा नहीं चाहिना। शरीर नहीं बसमा चाहिना जस्तू। एस तो इस्तिती नभाये क। शरीर मंडल स्वय्थीक भयाको सान्त भयाको सिद्ध भया क। पवित्र भया क। शरीर मंडल मन बिचार दुवए पवित्र भया क। और त्ट्ञय शुद्ध और गास पर आप, सुद्धि अ विजान हो क्या है। ज्यानी र तत्तो सिद्ध बेक्ति मां फरक छो तत्तो सिद्ध बेक्ति ज्यान सम्हा जाना को लागे एती नहीं पार गर्ण पर दा छो जती उसले पार गर्ण दे आयो यह अर को आयाम हो यह चेतन मंडल अब यह अंतस को अब चित्त अहंकार अब रिद्धे केंद्र को अब आत्मको ज्यान को लागे यह सिद्धी जाएंच अब इसको बिभारिकता संग हेल्ज शंसकार संग संस्केर्टी संग लोब मोह संग काम बासन संग जसले ज्यान गर्च तत्यों हाल हुँँच यो चिंतन् नंन् ध्यान ध्यान बिच माच यह दुबै को लागे ध्यान चाहिन जा यो तत्यों सिद्धी रार को ज्ञान को दुबही को बीच माप्षा ध्यान ज्ञान को लागी हामेले थोरे अलग खाल को अभ्यास करने परने चाहिन बेवहारीक खाल को अभ्यास चाहिन चिंतन अनन ध्यान चाहिन यो तो उस्ते उस्ते खाल को साधना हो फिर जुन लोब मोह इसलाई काठनु चाहिन फरक खाल को जस्तो लाग चाहिन तैसलाई ग्यान द्वाराने काठनु परने होंच अब यहां मुल साधना भने को जाननु परने होंच लोब किना चाहिन लोब किना उड़ चाहिन यो लागना तो मंद्रव इजार को साधना संसंगे लागने हो तैपन यो अंतस्मा यो रिधे बाटने इसलाई हल गानु परने होंच बिगत बाट भोगिंदे आयको जुन संस्कार आमिमा भित्र रहनच तो बिगत लाई कोट्याउं दे हल गानु परने होंच हर बाईर घटने घटना त्यो भण्द पहिला ने जान्न सकने होसियारे चाहिन ज अब यो रिधे केंड्रमा यो साधना चेक्श रिदे केंद्रभंदा बाहिरा गयरा युद्चिंतन मनन गरनी होई युद्चिंतन मनन रिदे मार रहिरा गरनी होँच्छ रजबा युब बाहिर्य संस्कारीद रूपमा जुन लोब, मह, काम, रिष यादी सभई दुरगुण हरुलाए काठ नसक ने बन छों रहाई सभई काठी येर जान छन जब हमें यो मह को आबरन बाट बाहिर जान छों रिष राक को आबरन बाट बहिर जान छों इसभई संस्कारीद र अपो भित्र संस्कार द्वारा रहेगो कुन्ठ साइत को सवै गाठो हरु हल भाई चाके पच्छी ज्यान मिल दाछ ज्यान यो आबरन बाट बाहिर जान छों जब यो मुक्ति मिल जब मुहा आबरन बाट आमी छोड़ छों रहेश्ते द्रिश्ना को सबी आबरन आमी बाड़ छोड़ छों इपने अभ्यास नहीं गर्ण पने हों भाई जैल्य धिरे अभ्यास मा भर्त alltid भाई सके बते तौं ग्यान मा रहस्तर जब्याद मारा हं रहस्तर वही ग्यानी हो त्यक्राग को से उन्यानी होग छोड़़ सिद्ध छ उव बहेर आउंच भने उज्ञानी होई ना उव गुरु बनना सक्देई ना इस्तो खाल को सिद्धी धर्म संप्रदाय भीत्र नहीं रहेर पनी त्योड सैतन्ने ताहो त्यों शरीर मंडल ले भोगने इनलाइटेंडमेंट त्यों अलव कित्ता अमाने इसले महासुस गर्चार यो नहीं रही छा भनेरा बहस्चा यो तत्तो सिद्धी ग्यान होई ना तत्तो सिद्धी बननू ग्यानी होनू होई ना ग्यानी होनू रा तत्तो सिद्ध होनू मा धेरे फरक्ष ग्यानी ले आफना तत्तो सिद्धी गानू पारदा छा रा जो तत्तों शिद्ध्यश्व में Gesetz चैन्यों जो तत्तों शब्ध्यश्या हो का सिफ़ने जो तत्तों शिद्ध्यश्या इदंध्युत्याम्त आसे पमादड़ाने रै। यहने उचाहो भन्ठाने भने त्योह छुद्र हुँझे इद्धुबेईमा इद्धुबेईलाई भोग्न सक्ने इद्धुबेईलाई संचालान गर्न शक्ने इद्धुबेईमा इस्थीत रहानो सक्ने ने , पुण माना भो । आजो गुलायेतिले